नमस्कार, Khabar Fast की खास पेशकश Aapka Doctor में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं श्वेता अरोड़ा मल्होत्रा। पेट को तमाम समस्याओं की जड़ माना जाता है। अगर आपका पेट अक्सर खराब रहता है तो आप कभी भी स्वस्थ महसूस नहीं कर सकते और आपकी सेहत से जुड़ी तमाम समस्याएं बनी रहती हैं। आजकल के बदलते लाइफस्टाइल जैसे कि बाहर का खाना ज़्यादा खाना और रात को लेट तक जागने की वजह से भी पेट के विकार होते हैं। पेट में जलन होना, एसिड बनना, पाचन तंत्र का कमज़ोर होना और पेट की तमाम समस्याओं से हमें दो चार होना पड़ता है। तो क्यों होता है पेट में दर्द? हमें पाचन तंत्र को मजबूत करने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए, अपने लाइफस्टाइल में कैसे बदलाव करने चाहिए ताकि हम अपने आप को पेट की समस्या से दूर रख सकें। इन तमाम बातों पर विस्तार से जानकारी लेंगे और चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले हरियाणा सरकार स्वास्थ्य सेवाओं को सुदृढ़ करने के लिए क्या क्या प्रयास कर रही है और किस तरह से ये सेवाएं जन जन तक पहुंच रही हैं, आइए इस पर नजर डाल लेते हैं। तो मनोहर सरकार प्रयास असरदार, मरीजों को सभी सुविधाएं मिल रही हैं, इलाज के साथ मुफ्त दवाई भी मिल रही है। जागरूकता मुहिम का असर दिखाई दे रहा है। जांच के लिए शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में कैंप लगाए जा रहे हैं। अस्पतालों में स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की नियुक्ति की गई है। सीएचसी और पीएचसी केंद्रों पर सरकार ने सुविधाओं को बढ़ा दिया है। मरीजों को तमाम सुविधाएं जो हैं वो दी जा रही हैं। तो उम्मीद केंद्रों के माध्यम से भी टेली काउंसलिंग की जा रही है। 15 जिलों के उम्मीद केंद्र काउंसलर्स बिठाए गए हैं। 1000 हेल्थ वेलनेस सेंटर खोलने का ऐलान कर दिया गया है। हर सिविल अस्पताल में कम से कम 200 बेड की योजना की गई है। 350 चिकित्सा अधिकारियों की नियुक्ति भी हुई है। कर्मचारियों, पेंशनर और उनके आश्रितों को इंडोर उपचार दिया जा रहा है। हरियाणा कैशलेस स्वास्थ्य योजना की भेंट दी जा रही है। अल्ट्रासाउंड और डायग्नोस्टिक सेवाओं का विस्तार जो है वो कर दिया गया है। हर जिला अस्पताल में आईसीयू और प्राइवेट रूम स्थापित किया गया है। पत्रकारों समेत 8 वर्गों को आयुष्मान भारत योजना के साथ जोड़ा गया है। तो हेल्थ को लेकर मनोहर सरकार के प्रयास जो है वो बेहद असरदार हैं और जन जन तक ये प्रयास पहुंचाए जा रहे हैं। आपको बता दें कि उम्मीद केंद्र के माध्यम से टेली काउंसलिंग शुरू की गई है। 15 जिलों के उम्मीद केंद्र काउंसलर्स के नंबर जारी किए गए हैं। 1000 हेल्थ वेलनेस सेंटर खोलने का ऐलान किया गया है। हर सिविल अस्पताल में कम से कम 200 बेड की योजना बनाई गई है। 350 चिकित्सा अधिकारियों की नियुक्ति की गई है। कोविड काल में किसी भी पेशेंट को, किसी भी मरीज को किसी भी दिक्कत का सामना न करना पड़े, इसको लेकर मनोहर सरकार लगातार प्रयास कर रही है और ये प्रयास जो है जन जन तक पहुंचा रही है। तो घर पर ही मुफ्त चिकित्सा सुविधा मुहैया कराई जा रही है। 408 एम्बुलेंस हर समय उपलब्ध हैं।
232 अतिरिक्त एम्बुलेंस खरीदने के ऑर्डर भी दिए गए हैं। 27 एडवांस लाइफ सपोर्ट एम्बुलेंस भी तैयार की गई हैं। घर पर इलाज के लिए 12 मोबाइल यूनिट मौजूद हैं। तो आपको बता दें कि मनोहर सरकार प्रयास असरदार, कोविड काल में जिस तरह से लगातार केस बढ़े और इसको लेकर सरकार लगातार प्रयास कर रही है। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ बेहद खास मेहमान डॉक्टर पंकज कुमार जी जुड़ गए हैं, एमडी हैं, एमबीबीएस। आज पेट की तमाम समस्याओं को लेकर हम इनसे बातचीत करेंगे। डॉक्टर पंकज कुमार जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Khabar Fast पर।
नमस्कार।
जी डॉक्टर पंकज कुमार जी, हम लगातार बात कर रहे हैं पेट की समस्या को लेकर। यदि पेट सही नहीं हो तो फिर हम अपने आप को स्वस्थ फील नहीं कर सकते हैं। आपसे सबसे पहले जानना चाहूंगी कि पेट की समस्या के मुख्य कारण क्या रहते हैं?
जी, जैसा कि आपने पूछा कि पेट की जो समस्याओं का मुख्य कारण है, उसका सबसे अहम वजह है आज का हमारा पुअर लाइफस्टाइल और खान-पान।
बिल्कुल
क्योंकि जो भी हमारे लाइफस्टाइल में जो भी हमें स्ट्रेसफुल इवेंट्स होते हैं, वो हमारे पाचन तंत्र को काफ़ी बुरी तरह से प्रभावित करते हैं। और हमारे जो डाइट होती है लाइकली जैसे सपोज़ जंक फूड्स लेना या कई लोग जैसे अल्कोहल या स्मोकिंग वगैरह भी करते हैं, ये भी हमारे पाचन सिस्टम को काफ़ी बुरी तरह से प्रभावित करती है।
जी, तो लगातार फ़ोन नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। अपने दर्शकों को हम गुजारिश करना चाहेंगे कि आप भी इस कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अपनी तमाम तरह की समस्याएं जो हैं, यदि आप पेट से संबंधित कोई भी समस्या फील कर रहे हैं और उसका उपचार चाहते हैं तो आप इस कार्यक्रम में जुड़कर अपने सवालों का जवाब जो है वो इस कार्यक्रम में पा सकते हैं। तो लगातार फ़ोन नंबर जो है वो टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। डॉक्टर पंकज कुमार जी हमारे साथ बने हुए हैं। डॉक्टर पंकज जी, आपने बताया कि पेट की समस्या का सबसे ज़्यादा बड़ा कारण जो है वो लाइफस्टाइल है, लेकिन कहीं ना कहीं माना जाए कि ये आजकल का एक चैलेंज है, लूप होल कह लीजिए, लिमिटेशन कह लीजिए, कि इस तरह का लाइफस्टाइल के हम आदी हो गए हैं कि लेट सोना और बाहर का खाना जो है हम खाते हैं। तो किस तरह से कॉम्पनसेट किया जाए यदि एक दिन हमने बाहर का खाना खा भी लिया, या क्रेविंग्स कह लीजिए, या खाना नहीं बना है, कुछ भी कारण कह लीजिए, यदि बाहर का खाना खाया भी है तो फिर इसे कॉम्पनसेट किस तरह से किया जा सकता है?
जी, इसका कॉम्पेंसेट का इसके मतलब तरीके होते हैं, पर्टिकुलरली लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, जैसे योगा करना और स्ट्रेसफुल इवेंट से बचने की प्रयास करना और अच्छी लाइफस्टाइल को ज़्यादा से ज़्यादा अडॉप्ट करने की कोशिश करना।
बिल्कुल।
जैसे लेट नाइट तक जो है मतलब वर्कआउट करना या कंप्यूटर पर काम करना, ये ज़्यादा बुरी तरह से प्रभावित कर सकते हैं।
तो ये सब कुछ तरीके हैं, योगासन करना और मेडिटेशन करना, ये सारी चीज़ें जो है आपको आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती हैं।
जी डॉक्टर पंकज जी, जानना चाहूँगी आपसे, गैस एसिडिटी जो है बड़ी ही कॉमन आजकल प्रॉब्लम हो गई है, किस वजह से होती है ये?
जी, ये गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है जो कुछ खास तरह के जो फूड मटेरियल्स होते हैं जैसे कॉलीफ्लावर या ब्रोकोली, ये ज़्यादा गैस फॉर्मिंग फूड आइटम्स होते हैं जिसे हाई फॉडमैप डाइट कहते हैं। तो या फिर पर्टिकुलरली जंक फूड लेना, स्पाइसी डाइट लेना, ये ज़्यादा हमें गैस फॉर्मेशन में ये मतलब योगदान देते हैं। और साथ में हमारा जो ब्रेन फंक्शन है पर्टिकुलर स्ट्रेसफुल इवेंट्स की वजह से, ये भी गैस फॉर्मेशन में ज़्यादा हेल्प करता है। और like nicotine addiction, smoking, alcohol addiction, ये सारे भी गैस फॉर्मेशन में हेल्पफुल होते हैं। कई लोग कुछ मेडिसिन लेते हैं जैसे पेन किलर आदि की दवाइयाँ, ये भी गैस फॉर्मेशन में जो है ये हेल्प कर देते हैं।
मैं जिस तरह से हम देख पा रहे हैं कि लाइफस्टाइल डिजीजेस की वजह से गैस एसिडिटी भी आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है। आपने बताया कि लाइफस्टाइल इस तरह से है कि हम इस तरह से जो समस्याएं हैं उससे दो चार हो रहे हैं, तो ओल्ड एज में यदि गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है तो फिर किस तरह से उसे डील किया जा सकता है?
जी, ओल्ड एज में अगर सपोज कि गैस की प्रॉब्लम्स हो रही हैं तो सबसे पहले एक लोकल फिजिशियन से कंसल्ट करना चाहिए और कुछ उसमें बेसिक इन्वेस्टिगेशंस होते हैं जो लोकल फिजिशियन एडवाइस कर सकते हैं, लाइक बेसिक ब्लड टेस्ट होते हैं, कई बार उन्हें लगा तो वो अल्ट्रासाउंड एडवाइस कर सकते हैं, या ज़रूरत पड़ने पर एंडोस्कोपी टेस्ट की ज़रूरत पड़ने पर वो एंडोस्कोपी की भी परामर्श दिया जा सकता है। और कुछ मेडिसिन होते हैं जो इजीली अवेलेबल होते हैं लाइक पेंटोप्राजोल इत्यादि या एंटासिड्स, ये जो है हमें हेल्प कर सकते हैं गैस की प्रॉब्लम से फाइट करने में।
जी, झज्जर से सूरज जी ने हमें कॉल किया है, स्वागत है सूरज जी आपका, अपना सवाल बताइए।
मैम नमस्कार।
जी नमस्कार।
मैम मैं डॉक्टर साहब से पूछना चाह रहा था कि पिछले 15 दिन के करीब मेरे को फूड पॉइजनिंग हुई थी और उसके बाद मेरे पेट पे सूजन है, स्वेलिंग है, वो ठीक नहीं हो पा रही अभी।
जी।
मैंने दवाई वगैरह भी ली है लेकिन वो हो नहीं पा रही ठीक।
जी
अच्छा, तो ऐसी स्थिति में आप ऐसा करें कि आप कुछ दिनों के लिए एक पैंटोप्राजोल 40 मिलीग्राम की टैबलेट ट्वाइस डेली, यानी दिन में 2 बार खाने खाली पेट में सुबह शाम लें कुछ दिनों के लिए, कम से कम हफ्ते से 10 दिन के लिए। इससे आपके सिम्टम्स को काफ़ी बेहतर तरीके से ये सिम्टम्स आपके इंप्रूव हो जाएंगे। फिर भी अगर ये परसिस्ट करते हैं 10 दिनों के बाद भी, तो फिर आप एक गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से मिल लें, हो सकता है कि आपको एंडोस्कोपी कराने की जरूरत पड़ सकती है।
जी डॉक्टर पंकज जी, मैं फूड पॉइजनिंग के कारण भी आपसे जानना चाहूंगी, फूड पॉइजनिंग क्यों होती है और किस तरह से इसे डील किया जा सकता है?
हाँ, फूड पॉइजनिंग का जो सबसे इम्पोर्टेंट कारण है वो कंटामिनेटेड फूड को खाने से फूड पॉइजनिंग हो सकती है।
जी।
पार्टिकुलरली जो कैंड फूड्स होते हैं, पैकेट फूड्स होते हैं, ये फूड पॉइजनिंग के लिए ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो इनमें ज़्यादातर केस में कैम्पाइलोबैक्टर या विब्रियो कॉलरा इत्यादि टाइप के कुछ जर्म्स मौजूद होते हैं जो फूड पॉइजनिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं।
जी जी। रोहतक से दीपक जी ने हमें कॉल किया है, स्वागत है आपका, अपना सवाल बताइए।
हाँ जी मैम, नमस्कार। गैस की समस्या ज़्यादा होती है मुझे, तो उसका क्या उपाय है डॉक्टर साहब से मैं पूछना चाहता हूँ।
जी, गैस की समस्याओं के लिए आपको ये चाहिए कि आप अपनी लाइफस्टाइल को मॉडिफाई करें, लाइक स्ट्रेस वगैरह से बचें, और यदि आप कुछ सपोज अगर कभी जंक फूड वगैरह ज़्यादा लेते हो तो वो सब ना खाएं। और एक सिंपल सी मेडिसिन आती है पेंटोप्राजोल, वो 40 मिलीग्राम की, वो आप ले सकते हैं एक हफ्ते की।
जी। हरियाणा से सतपाल जी ने हमें कॉल किया है, स्वागत है सतपाल जी आपका, अपना सवाल बताइए।
हाँ जी, सतपाल जी बोल रहा हूँ जी।
जी, सवाल बताइए सतपाल जी।
मैडम जी, मेरे पेट में बहुत ज्यादा गैस बनती है और पित्त की थैली में पथरी है मैडम जी।
जी।
अब बहुत ज्यादा परेशान रहता हूँ, जब मैं खाना खा लूँ जी उसी टाइम पेट में फारा रहता, सवेरे घूमता और 1 घंटा योगा करता हूँ जी मैं सुबह शाम, सुबह सुबह।
ओके,
जी।
जैसा कि आपने बताया सतपाल जी, आपकी पित्त की थैली में पथरी है, तो पथरी की होने की वजह से भी कई बार गैस की समस्याएं हो सकती हैं। तो आप एक लोकल किसी अच्छे सर्जन, पेट के सर्जन से संपर्क करें और आपको पथरी की सर्जरी की जरूरत पड़ सकती है।
हाँ।
इससे आपके सिम्टम्स बेहतर हो जाएंगे। जब तक से आप सर्जरी नहीं करवाते हैं तब तक के लिए आप पैंटोप्राजोल 40 मिलीग्राम की टैबलेट सुबह खाली पेट डेली एक बार लें, ठीक है।
तो डॉक्टर पंकज जी आप बता रहे हैं कि
और खाने पीने में थोड़ा परहेज रखें बस।
जी, जिससे आप बता रहे हैं डॉक्टर पंकज जी, क्या गैस की गोली खाने से ही चीज़ें कॉम्पनसेट हो जाती हैं या किस तरह से इसे डेली रूटीन में अपनाया जाए कि पाचन तंत्र जो है वो मजबूत हो, और खाने में क्या क्या शामिल करना चाहिए पाचन तंत्र को मजबूत करने के लिए?
जी, जैसा आपने पूछा कि दवाई खाने के बगैर भी हम पाचन तंत्र की समस्याओं को कंट्रोल कर सकते हैं, इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है डाइट एंड लाइफ स्टाइल। तो आप एक हेल्दी डाइट लें, अच्छी बैलेंस्ड डाइट लें और एक अच्छी लाइफ स्टाइल दीजिए। स्ट्रेस को अवॉइड करें, अल्कोहल, स्मोकिंग, ज़्यादा चॉकलेट वगैरह ये ऐसी चीज़ों से बचें, चाय कॉफ़ी का ज़्यादा सेवन न करें। और इसके अलावा योगा और मेडिटेशन ये भी काफ़ी हेल्पफुल होते हैं पाचन तंत्र को मजबूत रखने के लिए।
अंबाला से जसविंदर जी ने हमें कॉल किया है, स्वागत है जसविंदर जी आपका, अपना सवाल बताइए।
मेरा सवाल ये है मैडम भी मैं खेतीबाड़ी का काम करता हूँ और शुगर की थोड़ी प्रॉब्लम है और बीपी की, और भूख बहुत ज़्यादा लगती है, रोटी मैं बहुत जल्दी खाता हूँ, चबाए का निकालना।
जी। जी, शुगर की आपको प्रॉब्लम है?
हाँ, शुगर की प्रॉब्लम है।
तो आपकी क्या समस्या ये है कि आपको भूख ज्यादा लगती है?
हाँ, भूख बहुत ज़्यादा और काम में भी बहुत स्पीड है। मैं जिम्मेदारी का काम करता हूँ, काम का डंगरों को भी घास पाता हूँ, खेत में भी करता हूँ, कसी भी चलाता हूँ। उम्र है मेरी उसका 66 का जन्म है, 57 58 साल है हूँ। शरीर फिटनेस है पर लेकिन पेट नहीं कोई फालतू, वजन तो है 84-82 किलो। सिर्फ यही है अभी भूख भी बहुत ज्यादा, भूख मेरे पे बर्दाश्त नहीं होती जब लगती है।
तो आप शुगर को के लिए क्या इंसुलिन लेते हैं या गोलियां लेते हैं?
हाँ। हाँ जी,
शुगर के लिए आप इंसुलिन लेते हैं या गोलियां लेते हैं?
शुगर के लिए गोलियां, टीका नहीं लगवाता, कंट्रोल कर लिया वैसे।
क्या शुगर आपका कंट्रोल है?
हाँ, एक 500 mg की।
अच्छा, आपकी शुगर पूरी तरह से कंट्रोल हो रही है?
हाँ, पूरी तरह से, हाँ, कम भी हो जा, मतलब शुगर तो कंट्रोल कर रखी है। सिर्फ यही है, एक तो भूख ज्यादा लगती है, एक मैं बीपी की लेता हूँ, तो टेंशन से ज्यादा हो जाऊँ बस, और कुछ नहीं है कोई इस चीज की दवाई मैंने बताओ।
तो हो सकता है जसविंदर जी कि आपको शायद थायराइड की प्रॉब्लम भी हो सकती है। आप ऐसा करें, आप एक थायराइड का टेस्ट करवा लें, ठीक है?
हाँ हाँ, बाकी
उससे पता चल जाएगा कि क्या समस्याएं हैं।
हाँ।
जी, संदीप जी ने हमें कॉल किया है रोहतक से, स्वागत है संदीप जी आपका, अपना सवाल बताइए।
नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार जी।
सर मेरे को खाना खाने के बाद थोड़ा सा गैस की प्रॉब्लम हो जाती है।
ओके, खाना खाने के बाद गैस की प्रॉब्लम हो जाती है।
तो मैं हाँ, खाना खाने के बाद हो जाती है।
तो क्या खाना खाने के बाद आप ऐसा करें, आप एक बार में ज़्यादा हेवी डाइट नहीं लिया करें, थोड़ा कम कम खाया करें। और इसके अलावा जो है खाने के बाद तुरंत रेस्ट करने नहीं चले जाएं, थोड़ा वर्कआउट करें। और जैसे अगर रात को आप सोते हैं तो थोड़ा सा आप जो पिलो वाला साइड है उसको थोड़ा आप ऊपर उठा के रखें।
सर मेरे को एक क्वेश्चन और करना था आपसे।
और अगर इस पे भी समस्याएं कंट्रोल नहीं हो रही हैं तो फिर आप एक पेंटोप्राजोल की गोली 40 mg per day लिया करें सुबह खाली पेट में।
सर एक क्वेश्चन और करना था।
जी।
जी बताइए।
सर मेरे को है ना, मेरे डैड है तो उनके ना गैस बनती है तो येलो येलो पानी सा आता रहता है।
क्या यूरिन से?
हाँ नहीं, वो उल्टी मतलब उल्टी तो येलो पानी निकलता, खाना खाते थे उनके बाद उनको गैस बनती है तो येलो येलो निकलता है।
अच्छा जी, आपको एक्चुअली आपके सिम्टम्स बता रहे हैं कि आपको रिफ्लक्स डिजीज है, मतलब जो भी आप खाना खा रहे हैं ना वो कई बार वो हमारे फूड पाइप से वापस आने लगता है, इसको रिफ्लक्स डिजीज कहते हैं।
जी बिल्कुल।
उसके लिए आप यही करें ना कि ज़्यादा हेवी डाइट नहीं लिया करें, और खाना खाने के बाद जब आप सोने जाते हैं तो उस समय जो तकिया वाला आपका जो सर वाला साइड होता है ना उसको थोड़ा एलिवेट कर दें, उठा दें, बेड को थोड़ा सा ऊपर उठा दें, आपका हेड वाला साइड थोड़ा ऊपर होना चाहिए।
Thank you.
और इसके अलावा पैंटोप्राजोल 40 mg की एक गोली रोज सुबह खाली पेट लिया करें, इससे आपके सिम्टम्स ठीक हो जाएंगे। चाय कॉफी का कम सेवन करें, यदि अल्कोहल वगैरह कभी लेते हो तो वो सब नहीं लिया करें।
एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गई हैं, पटना से मैं कॉल किया है। स्वागत है आपका, अपना सवाल बताइए।
जी, बता रहे हैं मैम कि मेरी बेटी का उम्र है 19 साल
जी
और उनको एक सप्ताह पहले बुखार उखार बहुत लगा था, लेकिन हम जांच वगैरह तो नहीं करवाए थे, दवा खिलाए थे तो ठीक हो गया था, लेकिन अभी उनको पेट में दर्द रह रहा है।
जी।
अच्छा
बुखार के बाद पेट में दर्द हो रहा है।
जी, अभी एक सप्ताह से बोल रही थी हल्का हल्का दर्द रह रहा है।
देखिए, बुखार के बाद पेट में दर्द होना ये टाइफॉइड के लक्षण हो सकते हैं, ठीक है, टाइफॉइड बुखार के लक्षण हो सकते हैं, या कई बार वायरल फीवर में भी ऐसा हो सकता है। तो आप इसमें एक टाइफॉइड का टेस्ट करवा लें। कई बार पेट में सपोज गॉल ब्लैडर में पत्थरी वगैरह होने से भी बुखार आ सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, तो एक अल्ट्रासाउंड भी आप करवा लें, ठीक है। तब तक दर्द के लिए सिंपल कोई दर्द की जो गोली आती है डोलो 650, ये आप ले सकते हैं, और रिपोर्ट के मुताबिक ही फिर फाइनल ट्रीटमेंट होगा इसका।
तो डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहूँगी, पाचन तंत्र और पेट की समस्या के लिए आप बता रहे हैं कि व्यायाम और फिजिकल एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती हैं, तो कितनी देर तक फिजिकल एक्टिविटीज़ करनी बेहद ज़रूरी है और किस तरह से ये व्यायाम जो है वो करना चाहिए और किस तरह से जो पूरा शेड्यूल है वो बनाना चाहिए? ये सुबह के लिए वक्त ज़्यादा अच्छा रहता है या शाम के वक्त ज़्यादा अच्छा रहता है, ये जानना चाहूँगी मैं आपसे।
जी, व्यायाम करने के लिए जैसा मैंने बताया, अर्ली मॉर्निंग ब्रिस्क वॉकिंग कम से कम आधे से 1 घंटे के लिए, ये काफी बेहतर होता है।
जी ठीक है।
इसके अलावा जो योगासन होते हैं, योगा वगैरह, ये भी काफी हेल्पफुल होते हैं।
तो सुबह के वक्त ही व्यायाम करना चाहिए। कुछ लोगों को यदि शाम को समय मिलता है तो फिर कैसे मैनेज किया जा सकता है?
शाम के इवनिंग आवर्स में भी आप चाहें तो थोड़ा आधे एक घंटे अपने व्यायाम के लिए निकाल सकते हैं। जो जिम वगैरह करने में इंटरेस्ट रखते हैं वो जिम जाएं, और या फिर जो सिंपली वॉकिंग वगैरह करना चाहते हैं वो वॉक करें।
जी, अम्बाला से बनवारी लाल जी ने हमें कॉल किया है, स्वागत है आपका, अपना सवाल बताइए बनवारी लाल जी।
ऐसे मेरी बेटी है मैडम, उसको ना प्रॉब्लम है टांगों में, चला नहीं जाता, चलने में तकलीफ होती है ज़्यादा।
चला नहीं जाता।
चला नहीं।
हेलो,
मैडम मेरी मिस्सी है।
ओके
बनवारी लाल जी, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगी आप टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दीजिए, उसके बाद हमसे बात कीजिए।
हाँ, कर रहे
जी, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं समझ पा रहे हैं हम।
हेलो
जी बताइए, अब समस्या बताइए।
हेलो
जी बनवारी लाल जी, समस्या बताइए।
मैडम, मेरी मिसी है, 7 साल की उम्र है। उसके ना टांगे काम नहीं करती, बहुत चलने में प्रॉब्लम आती है, दर्द होती है।
जी
ओके। जैसे ओल्ड एज में पार्टिकुलरली फीमेल जो भी महिलाएं होती है बनवारी लाल जी, तो उनको ना ऑस्टियोपोरोसिस नाम की बीमारी होती है, पार्टिकुलरली उनके जो है रजोनिवृत्ति के बाद। आप ऐसा करें, आप किसी अच्छे ऑर्थोपेडिक डॉक्टर से मिलें इस चीज के लिए, या तो किसी अच्छे रूमेटोलॉजिस्ट से मिल लें या अच्छे ऑर्थोपेडिक सर्जन से मिल लें, ठीक है, वो आपको प्रॉपर गाइड कर देंगे इस कंडीशन में क्या करना चाहिए। मीनवाइल आप अपनी मिसेज के लिए आप कैल्शियम की एक गोली रोज ले सकते हैं। अगर चलने में ज्यादा दर्द होता है तो कोई दर्द की दवा आप दे सकते हैं, जैसे डोलो 650 एक गोली रोज, और एक बार आप ऑर्थोपेडिक सर्जन से मिल लें।
जी, जींद से नरेश जी ने हमें कॉल किया है। स्वागत है नरेश जी आपका, अपना सवाल बताइए।
राइट हैंड साइड
जी
की उंगली मुड़ती है जी मेरी। हाँ जी, ये जी किस कारण से मुड़ती है जी?
जी जी, ये जो चीजें आप बोल रही है, कई बार जैसे आप बोले राइट हैंड साइड की उंगली मुड़ती है, ये कई बार क्या होता है ना, इसको रेनॉड, ये कैल्शियम की कमी से ऐसा हो सकता है। शरीर में कैल्शियम की कमी होने पे ये ऐसी प्रॉब्लम्स हो सकती है। इसके लिए आप किसी अच्छे फिजिशियन या न्यूरोलॉजिस्ट के डॉक्टर को मिल लें, ठीक है। आपने शरीर का एक कैल्शियम टेस्ट करवाएं और कैल्शियम सप्लीमेंट लें और हाई कैल्शियम डाइट ले, लाइक मिल्क वगैरह आप ले सकते हैं,
किससे जी?
जी, भिवानी से रोशनी जी वहां से जुड़ गई हैं।
ठीक है।
स्वागत है रोशनी जी आपका, अपना सवाल बताइए।
मैडम, मैंने 2021 में नवंबर में ऑपरेशन करवाया था पित्त की थैली।
जी।
उसके बाद गैस बहुत ज़्यादा बनती है, पेट का साइज भी ज़्यादा बढ़ गया है, कमर में दर्द भी होता है।
तो एक मेजर इशू है डॉक्टर साहब, जानना चाहेंगे कारण क्या रहता है?
तो क्या ऑपरेशन के बाद कोई पीलिया तो नहीं हुआ ना?
नहीं जी, कोई पीलिया नहीं है।
आप ऐसा करें, एक बार आप अपने पेट का एक अल्ट्रासाउंड करवा लें, ठीक है, और जब तक से प्रॉब्लम्स हो रही हैं उसके लिए आप पैंटोप्राजोल 40 मिलीग्राम की टैबलेट सुबह शाम रोज ले लिया करें, एक गोली सुबह एक गोली शाम में।
करवा लिया जी, अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट नॉर्मल आती है।
रोशनी जी कुछ कहना चाह रही हैं, आपने अल्ट्रासाउंड करवाया है शायद।
हाँ जी, करवा लिया अल्ट्रासाउंड, रिपोर्ट नॉर्मल आई है, कुछ नहीं है।
तो सिर्फ पैंटोप्राजोल की गोली ले लें। अगर इसके बाद भी सिम्टम्स रहते हैं तो आप किसी अच्छे पेट रोग विशेषज्ञ से मिलकर एक एंडोस्कोपी करवा लें।
ठीक है।
जी, तो लगातार अपने दर्शकों को हम बता रहे हैं कि नंबर जो है वो टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं।
ठीक है
यदि आप भी पेट संबंधी कोई भी समस्या से दो चार हो रहे हैं और आप सॉल्यूशन चाहते हैं, समाधान चाहते हैं, तो इस कार्यक्रम में हमें कॉल कर सकते हैं। डॉक्टर पंकज कुमार लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। डॉक्टर पंकज जी, पेट में भारीपन और पेट में जलन होना भी एक आम समस्या है और ओल्ड एज में हम ज़्यादा देखते हैं कि पेट जो है वो भारी महसूस होता है और ना ही भूख लगती है। यदि कुछ खा लेते हैं तो वो पचता नहीं है और पेट में जलन होना भी एक आम समस्या देखी जाती है। तो इसका कारण जानना चाहेंगे, क्या सोल्यूशन हो सकता है?
जी। इसका कारण होता है पेट का इन्फ्लामेशन, लाइक गैस्ट्राइटिस। ऐसी स्थिति में या कई बार क्या होता है कि पेट में कुछ जख्म हो सकता है जिसे अल्सर, पेप्टिक अल्सर कहते हैं। बट ओल्ड एज में जो सबसे ज्यादा विचलित करने वाली चीज है वो होती है कैंसर, गैस्ट्रिक कैंसर, जो कि एक खतरनाक बीमारी है, जीवन के लिए खतरनाक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज है।
जी
तो अगर इस तरह के सिम्टम्स अगर ओल्ड एज में आने लगे तो फिर एक नियरेस्ट गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से मिलकर के एक एंडोस्कोपी करवानी चाहिए और उसी के मुताबिक भी फर्दर मेडिकेशन लेना चाहिए। खुद से ऐसे डिजीज को ट्रीट नहीं करना चाहिए।
जी, वृंदावन से संतोष जी ने हमें कॉल किया है। स्वागत है आपका संतोष जी, अपना सवाल बताइए। संतोष जी, क्या मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है?
हाँ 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 जी, आ रही है।
जी, अपना सवाल बताइए।
जी, मेरे हस्बैंड को आज 2 महीने हुए, पैरालाइज हुआ है इनको।
जी
अचानक से हो गया, ब्लड प्रेशर हाई हो गया और अचानक से हो गया इनको। हाँ, पहुंच रही है।
जी संतोष जी, आपसे गुजारिश करूंगी टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दीजिए, उसके बाद हम बातचीत कर पाएंगे अच्छे से। जी डॉक्टर साहब, क्या कहेंगे आप?
पैरालाइज हुआ है इनको।
आप अपना सवाल पूरा करें संतोष जी, आपका सवाल क्या है?
पैरालिसिस हुआ है डॉक्टर साहब।
इनको पैरालाइज हुआ है, इनके हाथ और पैर चल नहीं रहा है, दवाई भी खा रहे हैं पर कुछ असर नहीं हो रहा है।
अच्छा, ओके, ये कब हुआ, कितने दिन पहले हुआ ये?
ये इनको 25 नवंबर को हुआ है।
अच्छा, मतलब 2 महीने पहले करीब करीब। तो आप ऐसा करें, इनके एक दिमाग की एक सीटी स्कैन करवाएं, ठीक है?
सीटी स्कैन हो चुकी है इनकी 4।
सीटी स्कैन हो चुका है, उसमें क्या आया? उसमें क्या अंदर नसें सूख गई हैं या ब्लीडिंग
हाँ, उसमें ये इनके जो सिर में ना खून जम गया है।
खून जम गया है? तो आप ऐसा करें, आप किसी अच्छे न्यूरोलॉजिस्ट को मिलें और इस बीच में न्यूरोलॉजिस्ट के मिलने के साथ साथ आप किसी अच्छे सेंटर पे जाके इनके हाथ पैर की फिजियोथेरेपी कराएं।
हाँ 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 हाँ, उन्हीं का चल रहा है सर, उन्हीं का चल रहा है।
जी जी जी
इससे इनके हाथों में थोड़ा पावर आने लगेगा धीरे धीरे।
अच्छा अच्छा
जी।
अच्छा।
और संतोष जी, हम वैसे भी पेट की समस्याओं को डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये सही प्लेटफॉर्म नहीं होगा। आपको किसी जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर है आप उनसे ज़रूर कंसल्ट कीजिए अपनी प्रॉब्लम्स को लेकर के।
रोहतक से ईश्वर सिंह जी ने हमें कॉल किया है। ईश्वर सिंह जी, स्वागत है आपका, अपना सवाल बताइए।
हाँ, नमस्कार मैडम जी, आपके स्क्रीन पर एक 20 लाख रुपए का कैशलेस स्कीम भेज दिखा रहे हो, ये कब से शुरू है?
जी
क्या सर्कुलेशन जारी कर रहे क्या सरकार ने इसका?
जी ईश्वर सिंह जी, ये तो अब आपको जानकारी अपने ज़िले में जाकर के अपने क्षेत्र में पूछनी पड़ेगी कि वहाँ पर ये किस तरह से अप्लाई हो रहा है।
वहाँ अब ये।
जी, अंबाला से वंदना जी हमारे साथ जुड़ गई हैं। वंदना जी, अपना सवाल बताइए।
हाँ जी मैम। मैम मेरे को ना एसिड बहुत बनता है।
जी वंदना जी। जी,
एसिड बहुत बनता है मैम मेरे को।
एसिड बनता है।
हाँ जी, एसिड की प्रॉब्लम बहुत है एक्चुअली जब भी, और उससे फिर मेरे को माइग्रेन की प्रॉब्लम हो जाती है, सिर में दर्द हो जाता है।
अच्छा वंदना जी, एसिड बनता है क्या मतलब पेट में?
जी।
अच्छा, एसिड बनता है, इसका क्या मतलब पेट में जलन होता है क्या? एसिड का मतलब आप क्या मतलब जलन होता है या पेट फूलता है या दर्द होता है, क्या आप क्या कहना चाहते हैं?
हाँ जी सर। सर मेरे को माइग्रेन की प्रॉब्लम है, पहले मेरे को पेट में जलन होती है,
पेट में ओके, तो आप एक काम करें, जलन के लिए एक एंटासिड सिरप आता है, म्यूकेन जेल या कोई भी एक एंटासिड सिरप आता है जो किसी भी फार्मेसी की दुकान पे इजीली अवेलेबल है, वो आप ले लें 2 चम्मच।
मेरे को मतलब कि एसिड बनता है, मतलब कि मेरे को ना
और साथ में आप अपने डाइट को कंट्रोल करें। डाइट जो है हल्का, लेस, ज़्यादा स्पाइसी मसालेदार खाना या जंक फूड ना खाएं, ज़्यादा स्ट्रेस ना लें, और एक पेंटोप्राजोल 40 mg milligram की टैबलेट रोज एक सुबह खाली पेट लिया करें।
पानीपत से सुखदेव जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुखदेव जी, अपना सवाल बताइए।
मैडम जी, मैं अपना पेट का बताना चाहता था आपसे।
जी।
तो मैं थोड़ा ये नशा करता था, ये गांजे वाला, और उसमें मेरे को पेट में दिक्कत हो गई बहुत ज़्यादा।
ठीक है।
तो इसमें गिडनिया में भी सूजन है और आगे पेट में बहुत ज़्यादा सूजन हो गई थी। तो उसकी वजह से मतलब जलन भी रहती है और मतलब दर्द रहता है थोड़ा थोड़ा।
अच्छा,
जी।
तो सुखदेव जी, ये समस्या कितनी देर पहले से चल रही है आपके साथ?
सर जी, ये समस्या तो होगी 2 साल से हो रही है जी।
कभी आपने कुछ अल्ट्रासाउंड वगैरह कराया है?
नहीं सर जी, कोई नहीं ऐसा करवाया, तो वैसे छोटी मोटी दवाई लेता था बस।
अच्छा, अल्ट्रासाउंड नहीं करवाया। आप एक अल्ट्रासाउंड करवा लीजिए और एक एंडोस्कोपी करवा लीजिए, दूरबीन की एक जांच होती है वो करवा लीजिए, ठीक है।
हाँ जी, ठीक है जी।
और तब तक से आप पेंटोप्राजोल 40 mg की गोली रोज सुबह एक खाली पेट खाया करें।
सुखदेव जी, आशा करते हैं आपने नशा करना छोड़ दिया है।
तो लगता है सुखदेव जी से हमारा संपर्क टूट गया है। तो डॉक्टर साहब, लगातार हम बात करें कि किस तरह से पाचन तंत्र को भी हम मजबूत कर सकते हैं। देखा जाता है कि खाने का सही से नहीं पचना भी एक बहुत बड़ी समस्या होती है और कहा जाता है कि थोड़ी थोड़ी मात्रा में खाना खाना चाहिए, और कुछ लोग खाना खाने के बाद एकदम से बेचैन हो जाते हैं, खाना पचता नहीं है। तो इसका क्या कारण रहता है, किस तरह से इसे दूर किया जा सकता है?
जी, इसका कारण होता है गैस्ट्राइटिस। कई इसके एक्चुअली कई कारण होते हैं, जैसे गैस्ट्राइटिस हो सकता है, पेप्टिक अल्सर हो सकता है, इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम हो सकता है, या फिर कई बार कुछ कैंसरस कंडीशन में भी, लाइक गैस्ट्रिक कैंसर कंडीशन में भी ऐसी समस्याएं हो सकती हैं। तो जैसा आप दिखा रहे हैं कि जो है लेट नाइट को खाने ना खाएं या खाने को अच्छी तरह चबाएं, ये बिल्कुल सही है। और साथ में जो योगासन करना या थोड़ा एक्सरसाइज करना, ये सही है। और अगर एक एंडोस्कोपी करवा ले तो ये भी बेहतर होता है, क्योंकि कई बार हम लोग सीरियस डिजीज को मिस करने से बच जाते हैं। और साथ में मीनवाइल टेस्ट होने तक में साथ में आप कहीं से भी एक 40 mg pantoprazole की गोली लेके आप ले सकते हैं, इससे आपके सिम्टम्स काफ़ी बेटर हो जाते हैं। मोस्ट ऑफ the time इतना इतना काफ़ी होता है।
जी डॉक्टर साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगी, देखा गया है कि अमूमन पेट का जो दर्द होता है उसकी वजह से शरीर के बाकी हिस्सों में भी इसका असर देखने को मिलता है। जैसे पेट में यदि गैस हो गई है तो फिर माइग्रेन की प्रॉब्लम हो जाएगी, सर दर्द होने लगेगा। और भी देखा जाता है कि पेट यदि सही नहीं है तो हमारा शरीर सही से काम नहीं कर सकता है। तो यदि पाचन तंत्र की और गैस की प्रॉब्लम पेट में हो रही है तो किस किस बॉडी के कौन कौन से हिस्से को प्रभावित कर सकता है?
जी, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। जैसे आपने कहा कि पाचन तंत्र की समस्याओं से जैसे मन पे भी असर पड़ता है, इसको गट ब्रेन एक्सिस भी कह सकते हैं या कहते हैं कि जो भी पाचन तंत्र की समस्या होते हैं उसे हमारे ब्रेन पे इफेक्ट पड़ता है, हमारी सोचने की क्षमता पर इफेक्ट पड़ता है।
जी बिल्कुल।
और ब्रेन के गड़बड़ होने से या ठीक से काम नहीं करने से पाचन तंत्र पे असर पड़ता है। तो दोनों ही एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। तो इसे ही हम कहते हैं मेडिकल टर्म में गट ब्रेन एक्सिस। इसके लिए कई मेडिसिन भी प्रिस्क्राइब किए गए हैं और जैसे कई बार जैसे एंटी डिप्रेशन मेडिकेशंस इसके लिए हमें लेने पड़ते हैं, जो कि इस चीज़ों को करेक्ट कर सकता है।
जी।
और इसके अलावा पाचन तंत्र की खराबी से जैसे पूरे शरीर में थकान महसूस हो सकती है या मन चिड़चिड़ापन भी हो सकता है, कोई बॉडी की भी समस्याएं आ सकती हैं, ये सारी समस्याएं हो सकती हैं।
बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब, मैं लास्ट कमेंट आपसे जानना चाहूँगी ज़रूर कि यदि हम चाहते हैं कि हमारा पेट एकदम स्वस्थ रहे और हम स्वादिष्ट और लजीज खाने का जो लुत्फ़ है कई सालों तक उठाते रहें, तो क्या कुछ हमें करना चाहिए? एक लास्ट कमेंट।
जी बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल। जैसा कि आपने पूछा कि हम live काफ़ी लंबे टाइम तक स्वादिष्ट लजीज खाना चाहें, तो हमें जैसे इस चीज़ के लिए हमें ये ख्याल रखना चाहिए कि हम ज़्यादा स्पाइसी फूड से परहेज करें, ज़्यादा जंक फूड से परहेज करें, ज़्यादा स्ट्रेसफुल सिचुएशन से बचें, रात को हम अच्छी अच्छी नींद लें, योगासन करें, व्यायाम करें। और अगर कुछ पेट की बड़ी समस्याएं होने लगे, सपोज पेट में दर्द होना या कई कई बार ब्लड वॉमिटिंग होना या वेट लॉस होना, कमजोरी होना, तो तुरंत अपने निकटतम फिजिशियन से कंसल्ट करें।
जी जी बिल्कुल। डॉक्टर पंकज कुमार जी, अपना कीमती वक्त देने के लिए, तमाम जानकारियां देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो बिल्कुल सही कहा, यदि आप लजीज और स्वादिष्ट खाने का लुत्फ जीवन भर उठाना चाहते हैं तो ये ज़रूरी है कि आप अपने पेट का खास ख्याल रखें, सही समय पर और सही मात्रा में खाना खाएं और व्यायाम करना बिल्कुल भी ना भूलें। हेल्दी लाइफस्टाइल के साथ ही आप अपने जीवन को सकारात्मक और ऊर्जावान बना सकते हैं। तो आज के लिए Aapka Doctor में बस इतना ही। लगातार खबरों के लिए आप बने रहिए Khabar Fast के साथ और मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।